गुद मॉर्निंग एप्रिवन आज हम शुरू करने जा रहे हैं कॉंटिटिटिव एप्टिट्यूट के चैप्टर सेकिंड जो की है रेशियो प्रपोशन उसका फर्स्ट पार्ट शुरू करने से पहले मैं चाहूंगा कि आप हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब करें इसके लाब हम फेस्बुक और इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हैं ये रहे आपकी स्क्रीन पर उनके डिरेक्ट लिंक्स अब पिछले कुछ तिनों में हमारे सब्सक्राइबर्स को एक प्रॉब्लम आ रही है कि उनको जो वीडियोस वो हैं वो सारी उनकी मिक्स अप हो रहे हैं क्योंकि बहुत से लेक्जर्स बैक टूबैक डलते जा रहे हैं तो उन सब की प्रॉब्लम को सौ्टोट करने के लिए हमारी टीम ने चार प्लेलिस्ट बनाई हैं जो कि कुछ इस तरह दिखेंगी अब बात करते हैं कि किस प्लेलिस्ट में कौन सा टॉपिक आपको मिलेगा तो ये रहे हर प्लेलिस्ट के नाम और उनके नीचे लिखे गए ये सारे टॉपिक जो आपको उस प्लेलिस्ट में दिखेंगे ये सारे इनिशियेटिव हमारी टीम ने लिए हैं आप लोगों के लिए ताकि हमारे व्यूवर्स को किसी भी त्रिकी की कोई भी प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े किसी भी टॉपिक को ढूड़ने में तो चलिए शुरू करते हैं आज का जो हमारे टॉपिक है रेशियो प्रॉपॉशन का सबसे पहले मैं आपको उसकी इंट्रोड़क्शन दे जाता हूँ रेशियो क्या चीज होती है रेशियो वो है जो दो नंबर के बीच में एक रिलेशन बताती है उनका कंपैरिजन बताती है एक बड़ा नंबर हो सकता है एक छोटा नंबर हो सकता है उनके बीच में वो एक रिलेशन बनाती है ठीक है अब वो जो दो नंबर है वो दो जो वै कि एक क्लास में कितने लड़कें कितनी लड़कीं है तो लड़के है वह 20% है लड़कियों से जादा लिकें हम गल्स को हमने 100 की वैलिए थी ब्ष आगे 120 क्योंकि ब्ष ब्ष पॉपलेशन ज्याद है गल्स और ग्री रिच्व आगी 5-6 वैसे ही एक और एक्जैंपल है number of students in school is 20% more than teachers अब यहाँ पी teacher और students है पर parameter क्या है दोनों के बीच में similarity क्या है वो है population की कि बताया गया है कि students जो है 20% जादा है teacher से वही चीज है ratio जो है 5 is to 6 ही आईगी बस नाम चेंज हुआ है बाकी parameter से मी रहे है तो आज का हमारा सबसब पहला concept है कि एक percentage को हम directly ratio में कैसे convert कर लें अब हर बार 100 लोगे फिर अगर उसमें increase करोगे फिर decrease करोगे फिर उसको reduce करोगे ratio में तो यह 1-2 second आपके ले ही जाएंगे तो उससे better है हम सीधा ही उनको convert कर लें आपको याद होगा percentage के first lecture में मैंने आपको percentage को direct fraction values में convert करना सिखाया था सिखाया नहीं था actually learn करने को कहा था अगर आपने learn किया तो आपके लिए ये वीडियो असान हो जाएगी अब इनने यहाँ पर 3 मैंने आपको numbers दी है 3 statements दी हैं जिसकी help से मैं आपको ये पूरा concept more और less के साथ समझा दूँगा ठीक है पहली statement है A is 25% of B second statement है A is 25% more than B और third statement है A is 25% less than B तो चलिए देखते हैं इसका solution क्या होगा सबसे पहले हमें चीज़ पता है कि 25% क्या होगी 1 by 4 के बराबर होगी अब ये 1 by 4 उपर वाली term होती है numerator नीचे वाली होती है denominator और इसी के combination को हम कहते है fraction ये चीज़ हम percentage chapter में discuss कर चुके हैं अब इस 1 by 4 का मतलब क्या है इस 1 by 4 का मतलब है जो नीचे वाली value होती है ना जो जिसे हम denominator कहते हैं उसकी ना हम अलग-अलग उसको assign कर सकते हैं question की need के हिसाब से जैसे कि ये जो नीचे वाली value है denominator ये हमें हमेशा हमें question को start करने में help करती है इस denominator को हम total value भी मान सकते हैं या फिर इस denominator को हम जो जिस number के साथ जिस value के साथ हमारे compare किया जा रहा है वो भी मान सकते हैं इस value से हमें इस denominator से हमें question का start मिल जाता है और आगे हम जो assumptions है वो सारी इसी के basis पर करते हैं अब हमें पता है कि 1 by 4 दिया हुआ है तो मैंने यहाँ पर देखे लिखा है value to which comparison is done यानि कि जिसके साथ comparison किया जा रहा है जैसे कि हमारे question में था कि A is 25% of B यानि A का comparison हो रहा है B के साथ और बोला गया है कि A जो है B का सिरफ 25% ही है तो हम क्या करेंगे नीचे वाली जो term है उसको हम B मान लेंगे क्योंकि A का comparison B के साथ हो रहा है तो B की value हो जाएगी 4 अब उन्होंने कहा है कि A जो है वो B का सिरफ 25% है तो यानि जो उपर वाली term होगी वो हम दे देंगे A को आप ऐसे भी करके देख सकते है 4 का 25% हमेशा 1 ही आता है तो अगर B की value 4 units है तो A की value हो जाएगी 1 units यही answer होगा A is 25% of B next part पर आते हैं जो की है second part A is 25% more than B अब यहाँ पे more की बात हुई है ठीक है तो यही वही आगे 25% की value होगी 1 by 4 किस का comparison हुआ A का comparison हुआ है किस के साथ हुआ है B के साथ तो denominator क्या आएगा B जिसके साथ comparison हुआ है अब उन्होंने का है 25% जो है वो जादा है वो अब 25% है नहीं है तो आपको पता है 4 का 25% तो 1 ही रहेगा तो उपर वाली term जो है हमें उसके साथ खेलना है अब जो A है वो क्या है वो 4 से 1 जादा है A जो है 25% जादा है B से तो A जो है 1 जादा है 4 से तो A की value क्या आगई 5 तो A और B की ratio क्या आगई 5 is to 4 next part देखते है A is 25% less than B same है पिछले part की तरह बस हम इस बार add करने के बज़ाए सब्टेक्ट करेंगे A को compare किया जा रहा है B के साथ तो denominator क्या होता है जिसके साथ compare किया जाता है तो B की value आगई 4 A जो है 25% कम है B से तो यानि की A जो है वो 1 unit कम है 4 unit से तो A की value के आजेगी 3 unit तो A और B की ratio के आजेगी 3 is to 4 अब ही आया हमारा next concept इसमें multiple ratios को हम single ratio में convert करना सीखेंगे ठीक है सबसे पहला question आ गया if A is to B is equals to 5 is to 6 and B is to C is equals to 9 is to 11 then what is A is to B is to C अब यह वाले questions हम कैसे करते हैं हमें दिख रहे हैं कि पहली ratio है A is to B की और दूसरी ratio है B is to C की अब अगर हमें इन तीनों को जोडना है तो हमें इन दोनों ratios को जोडना है तो हमें इसके बीच में एक common point भी पता होना चाहिए हम इन ratios में देख सकते हैं कि B वो जो है B alphabet जो है वो common point है तो हम क्या करेंगे B की values लिख लेंगे नीचे B की value पहले वाली ratio में दी गई है 6 और दूसरी वाली ratio में दी गई है 9 अब हम क्या करेंगे एक ऐसा number देखेंगे जो 6 और 9 दोनों के table में आता हो तो 6 और 9 दोनों के table में आता है 18 ठीक है अब हम क्या करेंगे कि यह पहली वाली ratio जो A is to B है उसमें हम उस ratio को हम उस number से multiply करेंगे कि जो हमारा 6 है पहली वाली ratio में वो 18 बन जाए तो क्या करेंगे हम A is to B को अगर हम 3 से multiply करें तो 6 जो है वो 18 बन जाएगा उसी के साथ साथ हमारा जो A है यानि कि जो 5 है वो बन जाएगा 15 तो पहली रेशयो को A is to B को 3 से multiply करने के बाद अब हमारे पास आ गया A is to B आ गी हमारे पास value 15 is to 18 ठीक है अब दूसरी रेशयो है दूसरी रेशयो में B is to C दिया हुआ है B की value तो नहीं है वैसे B को 9 दिया गया C को 11 दिया गया यानि C अगर 11 यूनिट है तो B 9 यूनिट है इसे भी हमें 18 बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे 2 से multiply करके तो हमारे पास B यहाँ पर भी 2 से multiply होके 18 आ जाएगा C आ जाएगा हमारे पास 22 अब हमारा B जो है वो common हो चुक है अब हम A, B, C को एक रेशयो में डाल सकते हैं तो A की value क्या आई थी हमारी 15, B की आई 18, C की आई 22 तो A is to B is to C क्या हो गया 15 is to 18 is to 22 वैसा ही रहा second question ये भी question similar ह ही है अब इसमें क्या A is to B हमें दिया गया है 5 is to 6 ठीक है और B is to C हमें दिया गया है 7 is to 9 common point के B ही है पहली वाली रेशयो में B की value 6 है दूसरी वाली रेशयो में B की value 7 है अब 6 और 7 में हमें ऐसा नंबर ढूंडना है जो 6 और 7 दोनों के table में आएगा तो वो नंबर तो इनक से multiply कर देंगे तो B 42 बन जाएगा वैसे ही दूसरी वाली रेशयो में B है 7 और उसको हम 6 से multiply करेंगे तो 42 बन जाएगा पहली वाली रेशयो में 7 से multiply करने के बाद A आ जाएगा हमारे पास 35 B आ जाएगा हमारे पास 42 ठीक है दूसरी वाली रेशयो को 6 से multiply करने पे B हमारे पा 42 ही आएगा और C हमारे पास हो जाएगा 54 ठीक है और यही होगा हमारा final answer A is to B is to C आजाएगा 35 is to 42 is to 54 यह रहा third question if A is to B है हमारे पास 5 is to 6 और B is to C है हमारे पास 6 is to 11 अब common point के B है और एक चीज़ देखिए common point तो हमारा पहले ही match करके question शूरू करते ही match करके तो हमारी A is to B is to C की value क्या हो गई सीधा सीधा 5 is to 6 is to 11 थाना असान पार्ट ऐसे असान पार्ट आ सकते हैं पेपर में ध्यान रखना ठीक है अब आते हैं हमारे fourth question पे A is to B है हमारे पास 5 is to 6 B is to C है हमारे पास 12 is to 11 फिर वही B ही common point है अच्छा पहली ratio में B की value है 6 दूसरी ratio में B की value है 12 यानि हमें दोनों equation को किसी number से multiply करने के ज़रूरत नहीं है अगर हम पहली equation को 2 से multiply कर दे तो B हमारे 12 बन जाएगा बिल्कुल बन जाएगा तो हम पहली equation में 2 से multiply करने पे हमारा A आ गया 10 B आ गया 12 और दूसरी ratio में जो B तो already 12 ही था तो हम C की value as it is लिख देंगे C आ गया 11 तो A is to B is to C आ गया हमारे पास 10 is to 12 is to 11 अब ये हमने देखा A is to B is to C अभी तक सिरफ 3 alphabets थे अब हो सकते हैं 4 alphabets आ जाएं A, B, C, D अब ऐसे questions को कैसे करने हैं सबसे पहले आ गया if A is to B is equal to 2 is to 3 and B is to C is equal to 4 is to 5 and C is to D is equal to 6 is to 7 तो हमें A, B, C, D के बीच में ratio बनानी है अब काफी length ही हो गया अगर हम पिछले method के हिसाब से करें पहले A is to B is to C निकालेंगे फिर उस A is to B is to C और C is to D में C को common point लेके बनाएंगे फिर पूरी multiplication करने में बहुत लंबा हो जाएगा अब मैं आपको इससे सीधा सीधा करने का एक trick बताता हूँ देखिए इन ratios को हम ऐसे लिख देंगे A is to B लिखा उसके सामने लिखा B is to C लिखा उसके सामने उसकी values C is to D उसके सामने उसकी values अब देखिए सबसे पहला alphabet क्या है सबसे पहला alphabet है A तो हम क्या करेंगे जो इन जो 3 ratios हैं इसके जो पहले-पहले वाले number हैं यानि कि 2, 4, 6 इनको multiply कर देंगे 2, 4, 6 को multiply करने के बाद क्या आएगा 6, 4 is a 24 और 24, 2 is a 48 बिल्कुल तो A की value आगी 48 बिल्कुल अब next देखिए, अब आपको B को देखना है, A is to B में आपको B दिख रहे है, B is to C में आपको B दिख रहे है C is to D में आपको B नहीं दिख रहा, अब मैं आगे बताऊंगा, पर ratios जो है न हमें तीनों use करनी है ऐसा नहीं है कि हमें B, B सिर्फ पहले दो ratios में लिखना है तो हम तीसरी वाली ignore करतेंगे अब आपने क्या करना है, B किस direction में दिख रहा है, यह देख रहे हो, diagonally B दिख रहा है हम ratios में भी पहले diagonally उनी दो numbers को multiply कर लेंगे, यानि 4 और 3 को multiply किया हमारे पास 12 आ गया अब नीचे आएंगे, C to D में से भी हमें एक number लेना है, अब second वाले B के नीचे जो exactly number दिख रहा है यानि कि 4 के नीचे जो number आ रहा है, 6, हम उसे multiply करेंगे, जो हमने पहले दो number का product किया, उससे यानि कि 12 से हम 6 multiply करेंगे, तो हमारे पास आ जाएगा 48, oh sorry, 72, 12, 6, 72, गलती से मैंने 48 बोल दिया, 12, 6, 72, तो B की value आगी 72 units, अब हम C को देखेंगे, C कहां दिख रहा है आपको, एक second वाली ratio में, और एक third वाली ratio में, diagonally दिख रहा है, वैसे diagonally number हम लेंगे, 65, 30 तो आ गया हम हमारे पास एक number, अब जो सबसे top वाली equation, जो top वाली ratio है, जो second वाला जो है, second वाली ratio है, उसमें C के उपर जो exactly value आ रहे है, यानि 5 के उपर जो exactly value आई है, हम top वाली ratio में से वो वाली value लेंगे, यानि 6 into 5, 30 हमने किया हुआ था, ठीक है, अब हमने 5 के उपर आ रहा है 3, उसको हम जब 30 से multiply करेंगे, हमारे पास आजेगी value 90, C की value आ गई हमारे पास 90 units, अब आई D की बारी, मैंने आपको सबसे starting ये answer start करते ही बताया था कि A जो है, सबसे first digit है, first alphabet है, sorry, और D जो है, सबसे last alphabet है, तो A के लिए अगर हमने first 3 numbers, ratios के first 3 numbers को multiply किया था, तो हम D के लिए वैसे ही ratio के last 3 numbers को multiply करेंगे, 75 is a 35, और 35, 3 is a 105, जो की मैंने यहाँ पे नीचे लिखा भी हुआ है, तो हमारे पास A is to B is to C आ गया, 48 is to 72 is to 90 is to 105, अब आप एक चीज़ देखिए, A is to B is to C is to D में, यह 4 numbers तो आ रहे हैं, पर कोई एक common number है, जिससे ही कट जाएंगे सारे, 3 है, हम इनको 3 से काट सकते हैं, 48 को आप 3 से काटोगे, तो आएगा 16, 72 को आप 3 से काटोगे, तो आएगा 24, 90 को आप काटोगे, तो सिदे सिदे 30 आ जाएगा, और 105 को काटोगे, तो आ reduced ratio of between A, B, C and D, और यही है हमारा answer, अब next question आया हमारा, if A is to B is, 1 is to 2, B is to C है, 4 is to 5, C is to D है, 7 is to 10, तो A, B, C, D की value हमें निकालनी है, अब आपने देखा होगा कि पिछले question को समझाते समझाते काफी time लगा, पर actual में जब आप solve करने आओगे, तो इतना time नहीं लगेगा, मैं मैं ये question आपको समझाऊंगा नी, मैं बस फटा-फट ये question करूँगा, हमारे पास आगया है, A is to be 1 by 2, 4 by 5, 7 by 9, मुझे पता है, A के लिए मुझे पहले-पहले numbers को, ratio के पहले-पहले numbers को multiply करना है, 7 for the 28, A की value आगी 28, मुझे ये भी पता है, D के लिए मुझे last last के number को multiply करना ह 9, 5 is the 45, 45 to the 90, D की value आगी 90, अब B, मैं, मैंने आपको पिछले ocean में कहा था कि लिखना, ratios और उनके सामने-सामने उनकी values लिखना, ठीक है, पर मैं बिना इसे लिखे भी कर सकता हूँ, मुझे दिख रहा है कि पहले-वाली term में B का जो है, वो second position पे आ रहा है, तो मैं पहले- वाली ratio first position पे B आ रहा है, तो third में हम C वाली की value लेंगे, यानि की B के नीचे जो exactly था, वो था 7, ठीक है, 2 into 4 into 7 हो गया, हमारे पास 7, 4 is the 28, 2 is the 56, तो यह आ गया हमारे पास B की value आ गया 56, वैसी हम C पे करेंगे, last ratio में C आ रहा है पहले, second last ratio में C आ रहा है बाद में, तो 75 is the 35 तो हमारे पास आ गया, अब हमने second equation देखी, C आ रहा है last में, तो first ratio का भी हम last वाला ही digit लेंगे, यानि हम 2 लेंगे, तो 35, 2 जा कितने हो जाएंगे, 70, यह आगी हम इन चारों के बीच की ratio, अब एक common number है, जिससे यह कट सकता है, क्योंकि यह सारे even number है, तो हम इसको 2 से काट जाएंगे, 28 बन जाएगा हमारा 14, 56 बन जाएगा 28, 70 बन जाएगा 35, और 90 बन जाएगा 45, और यही है इनकी exact ratio की value, A is to B is to C is to D is 48, 14, 28, 35 and 45, अब आगे हमारा next topic, बहुत असान है यह चीज, आप दिखने में लग रहे है कि ओ, fraction values आगी, कैसे solve करना है, कुछ नहीं करना, fraction value ह is to 5 by 8, इसकी non-fraction value बतानी है हमें, A और B की non-fraction value बतानी है, कुछ नहीं करना, हमें का करना, इनको cross multiply कर देना है, और जिस position का numerator है, उन cross multiplication की value numerator वाली जगा बनेगी, जैसे A is to B में numerator है, अगर हम A को देखें, तो 1 by 2 में numerator है 1, तो जब हम 1 को 8 से cross multiply करेंगे, तो 8 जो होगा प multiply करेंगे, तो 10 जो है second position पर आएगा, तो A is to B आगया, हमरे पास 8 is to 10, जिसके answer होगा, 4 is to 5, अब next question आगया, A is to B है 2 by 3, is to 5 by 8, B is to C है 7 by 8, is to 3 by 4, सबसे पहले हमने क्या किया, A, B को cross multiply कर दिया, हमारे पास आगया, A to is a 16, 16 पहले आएगा, 5, 3 is a 15, 15 बाद में आएगा, A is to B आगया, 16 is to 15, next step में हमने का किया, B और C को हमों cross multiply किया है, जो कि हमारे पास आगया, 7, 4 is a 28, 8, 3 is a 24, इसको हम reduce कर सकते हैं, क्योंकि दोनों even number है, 14 is to 12 हमारे पास आगया, B is to C की ratio, अब मैंने आपको बताया था, क्या common point क्या है, B है, तो common point हमें 15 और 14 दिख रहे है, 15, 14 क हम multiply करेंगे, अब पहली equation को हम 14 से multiply करेंगे, ठीक है, और second equation को हम 15 से multiply करेंगे, तो हमारे पास आजाएगा, A is to B is to C, 16, जब हमने इन equations को multiply किया, आपको देखा, तीनों equations में आपको एक-एक even number दिख रहा था, तो आपने even number को reduce कर दिया, 2 से divide करके, अब आपके बास बचेग और reduce नहीं कर सकते क्योंकि कोई common number दिख नहीं रहा, तो A is to B is to C की ratio आजेगी, 112 is to 105 is to 90, इसे के साथ हमारा first part जो है ratio proportion का खतम होता है, अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ, ratio proportion chapter जो है हमारे लिए काफी ज़ादा important chapter है, तो हम इसको काफी सारे parts में और अच्छे से स चलता है, तो ये chapter हमारे लिए काफी ज़ादा important है, इन बाकी तीन chapters के नजरी से भी और D.I. में ratio proportion और percentage का बहुत ज़ादा use होता है, तो ये chapter हमारे लिए काफी ज़ादा important है, इसका कोई भी lecture मिस मत करना और जो भी पढ़ोगे ध्यान से पढ़ना, जो भी doubt होंगे आप comment section मे लिखिए, मैं आपके एक एक डॉट को personally clear करूँगा, इसी के साथ हमारा first part खतम होता है, आप हमारे चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए और इस वीडियो को share कीजिए, thank you